नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। NIA को बेंगलुरु के रामेश्वरम कैफे विस्फोट मामले में शुक्रवार को बड़ी सफलता हाथ लगी है। एजेंसी ने इस साजिश के मास्टरमाइंड समेत दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। NIA की माने तो मुसाफिर हुसैन शाजिब और अब्दुल मथीम अहमद ताहा को कोलकाता के पास से गिरफ्तार कर लिया गया है। दोनों यहां अपना ठिकाना बनाकर छिपे हुए थे। ठिकाने का पता लगाकर NIA की टीम ने उन्हें पकड़ लिया। मामले से जुड़े अधिकारियों ने बताया कि शाजिब ही वो शख्स है जिसने कैफे में इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस रखा था। इसके अलावा ताहा विस्फोट की योजना बनाने और उसे अंजाम देने का मास्टरमाइंड था। एक अधिकारी ने बताया कि 12 अप्रैल की सुबह फरार आरोपियों अब्दुल मथीम और ताहा मुसाफिर हुसैन शाजेब को कोलकाता के पास देखा गया। यहां वो झूठी पहचान के तहत छिपे हुए थे। NIA को केंद्रीय खुफिया एजेंसियों के अलावा पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, कर्नाटक और केरल पुलिस का पूरा समर्थन मिला, जिस तालमेल से आरोपियों को पकड़ा जा सका। बता दें कि NIA ने पिछले महीने इन दोनों आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए सूचना देने वाले को 10-10 लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा की थी। इससे पहले 1 मार्च को बेंगलुरु के ब्रुकफील्ड के आईटीपीएल रोड पर स्थित कैफे में एक आईईडी विस्फोट हुआ था। NIA ने 3 मार्च को इस मामले की जांच अपने हाथ में ले ली थी। इस मामले में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने कहा कि कानून के हाथ लंबे होते हैं, कोई उससे बच नहीं सकता। अपराधी पकड़े गए हैं। ये ऐसी बात है जो लोकतंत्र में विश्वास करने वालों के लिए बेहद उत्साह की बात होनी चाहिए। भारत एक महान देश है और बंगाल उसका एक जन्माना अंग है। अगर कोई अपराधी भारत में कहीं भी छिपने की कोशिश करता है तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। यही सबक है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।